बिसमिल्लाइ रह्मान रहीम, असलाम अलेकुम, ग्रेट 3 Students, Exercise 3C का Question No. 8 जो है आज हमें Solve करना था लेकिन मैं Question No. 8 को Skip कर रही हूँ क्यूंकि हमने Question No. 7 में भी जो है इसी तरह की Mixed Fraction को हमने Subtract करना सीखा है और जो हम आल्रेडी सीख चुके हैं, इसलिए Question No. 8 को करने की जरूरत नहीं है Concept आपका Clear होना चाहिए, फिर आपको जिस टाइप का भी इस टाइप का भी आपको Question दिया जाए, आप उसको Solve कर सकेंगे ठीक है Students, तो हम अब What Problems Solve करेंगे इस Exercise के Question No. 1 है हमारे पास परवेज साइकल्स, 1 होल 1 by 4 km in the morning and 2 होल 2 by 5 km in the evening ठीक है जी, परवेज साइकलिंग करता है, morning में 1 होल 1 by 4 km और evening में 2 होल 2 by 5 km करता है ठीक है, How far does he cycles all together, तो कुल में आके वो कितनी साइकलिंग जो है, वो कर रहा है ठीक है Students, तो हमें जो है उसकी morning और evening दोनों की हमने जो है, उसकी cycling find करनी है, जब all together आ जाए, तो all together का मतलब ही यह है सारा में लाकर, ठीक है, तो total मतलब हमने find करना है, तो आपको पता है जी, हम all together के लिए क्लिए क्या करते होते है question number one, इसकी statement मैंने किस तरह से बिनाई यह देखे, परवेज cycles in the morning, morning में वो कितना cycle चलाता है, 1 hole 1 by 4 km, परवेज cycles in the evening is equal to 2 hole 2 by 5 km, ठीक है, morning कभी लिख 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 लिए, evening कभी, how far does these cycles all together, तो total में लाकर वो कितना cycle चलाता है, तो हमने इस के लिए क्या करना है, 8 करना है, because of all together, तो 1 hole 1 by 4, plus 2 hole 2 by 5 को हमने 8 करना है, students, यह mixed fractions है, अब आपको पता है, mixed fractions को आपने क्या करना होता है, इम प्रॉपर में change करना होता है, वो method आपको पता है, आप क्या करेंगे, 4 को आप multiply करेंगे, 1 से multiply, जो answer आएगा, उसमें इस numerator को plus करेंगे, 4, 1s are 4, plus 1, 5, तो 5 by 4 आगया इसी तरह यहां से हम क्या करेंगे, 2 को, 5 को 2 से multiply करेंगे, जो answer आएगा, उसमें 2 को plus करेंगे, 5, 2s are 10, plus 2, 12, ठीक है, 5 by 4 और 12 by 5 आगया, ठीक है, students, अब यहां पर हमारे पस क्या है, दो fractions जो है, वो aid हो रही है, मैंने आपको concept दिया था, जब भी 2 या 2 से ज़्यादा fractions aid हो या subtract हो, आपको क्या करना होता है, don't forget to make the denominator same, denominator same बनाना आपने भूलना नहीं है, ठीक है, आपने denominator same बनाना है, पहले आपने बड़ा denominator देखना है, कि क्या, छोटे को हम उसकी equal बना सकते हैं, बना सकते हैं, then well and good, अगर नहीं बना सकते हैं, तो हम क्या करते हैं, then we will have to take LCM, ठ ठीक है, फिर हमें LCM लेना होगा हुझा, तो अब हम 4 और 5 कर, जब LCM ले लेंगे, बहुत easy है, आपको LCM आपने सीखा है, पूरे एक chapter आपने LCM और HCF पर पढ़ा है, तो इसका LCM लेने से 20 अब हमने क्या करना है, we have to make the denominator is 20, of both fractions, दोनों fractions की denominator में हमें 20 बनाना है, LCM लेने क alle sniffl की denominator में बनाना होता है, अब हमें पता है 20 हमने इधर भी बनाना है, इधर भी, 4 को अगर 5 से multiply करेंगे, तो 20 बनेगा और 5 को 4 से multiply करेंगे, तो 20 बनेगा, और जो काम हम denominator में करते हैं, must वो हमें numerator में अजम और यहां से आजाएगा 48 upon 20, जब denominator same हो जाएगा तब हमारा बहुत easy हो जाता है काम, तो यहां से क्या हो जाएगा, denominator को हम one time में लखते हैं, और numerator aid हों या subtract हों वही हम कर लेते हैं, तो यहां aid हो रहे हैं, aid कर लिया, तो यह हमारे पास आगया जी, 73 upon 20, ठीक है students, अब देखें, यह हमारे पास एक improper fraction, और improper fraction को हमने क्या करना होता है, we have to convert them in mixed fraction, तो improper को हमेशा हम mix में change करते हैं, तो mix में देखें, 73 upon 20 जो है, 73 upon 20, इसको divide किया, हमने 23 times 60 ले लिया, minus किया 13 आ गया, अब आपने क्या करना है, clock method से अपना answer लिखना है, ठीक है जी, 3 whole, 13 upon 20, this will be your answer, okay students, now we will move on question number 2, Tania and Rida were making some paper flowers, Tania और Rida paper flowers बना रही है, ठीक है, कुछ paper से वो क्या बना रही है, floors बना रही है, Tania used one whole seven by ten meter of paper, Tania कितना use करती है, one whole seven by ten meter, and Rida one whole one by ten meter use करती है, how much paper they, did they use all together, तो total वो कितना जो है, सारा कुल में लाकर कितना वो जो है, paper use करती है, तो फिर देखें students यहाँ पर, all together is the keyword for addition, word problems, all together से हमें पता चलाया, कि हमने क्या करना है, है, दोनों mixed fractions को aid करना है, ठीक है students, question number two की statement देखें, यह statement बनाना हमारे लिए must है, क्योंकि उपर हमें कहा गया है, solve the problems, writing complete statement, तो हम इसकी statement किस तरह से लिखूंगी देखें जी, question number two की, two का solution आईए, Tania used pepper is equal to one whole seven by ten meter, Rida used pepper one whole one by ten meter, they used all together, we have to find this point, they used all together, वो सारा मिला कर कितना स्तमाल करती है, वो हमने find करना है, तो all together के लिए हम क्या करेंगे, aid कर लेंगे mix fractions को, तो अभी जो मैंने मिला किया, और आपको यह method भी आता है, mix को किस तरह improper में आप change करेंगे, denominator already same है, हमारा काम बहुत असान हो गया, 17 plus 11, 28 upon 10, that is an improper fraction, we have to convert this fraction into mix fraction, okay, 28 by 10 है, 10 two times कर लेंगे, 8 हमारे पस आएगा clock method से हम अपना answer लिखेंगे, ठीक है, two whole eight by ten, two whole eight by ten अब eight by ten को अगर आप देखें, numerator and denominator, both are even numbers, ठीक है, so the common factor of this fraction is two, two say eight, we divide हो सकते five, four times eight, two five times ten, ten, तो आपका answer आएगा, two whole four by five, this will be your final answer, okay students, now we will move on question number three, after a batsman hit, the ball traveled, 70 whole three by four meter, batsman ने, ball को जो hit किया, bats से, तो ball ने कितना distance travel किया, 70 whole three by four meter, in the next hit, और next hit में क्या हुआ, यनि कि दुबारा जो उसने hit किया, bats से, ball को, ball traveled 90 whole one by five meter, तो इतना जो है, next hit में, बाल ने ट्रेवल किया, how much further did the second ball traveled than the first, तो किये रहे हैं, यहाँ पर देखें, 70 whole था, यहाँ पर 90 whole हो, ठीक है, तो किये रहे हैं, कि second ball में उसने first ball के distance से कितना ज्यादा travel किया, ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, 90 whole one by five minus 70 whole three by four, तो इसके लिए हमने minus करना होगा, इसके आप देखें statement किस तरह हम बनाएंगे students, ball traveled in first hit is equal to 70 whole three by four meter, ball traveled in second hit is equal to 90 whole one by five meter, how much second ball traveled than first, we have to find this point, तो क्या करेंगे, second ball का जो distance है, उस में से हम first वाले distance को minus कर देंगे, ठीक है, अब जो उसने first ball ने जो first hit पे जितना travel किया, और second hit पे जितना travel किया, दोनों हमारे पास वो मुझूद है, उसके distance, तो अब हम क्या करेंगे, second में से first को minus कर देंगे, अब देखें, यह हमारे पास mix fraction है, mix को हमने change किया improper में, आपको पता है किस तरह से, 5, 90 times plus 1, इसी तरह 4, 70 times plus 3, ठीक है, तो हमारे पास जो आया, अब देखें, हमने students फिर क्या करना है, इनके change करना है, sorry, सेम बनाना है इनकी denominator को, because, 2 fractions subtract हो रही है, तो जब मैं 5 और 4 का LCM लोगी, पिछले question में भी हम नहीं गई किया, तो वो 20 आ रहा था, ठीक है, तो इसको भी हम इसी तरह करेंगे, LCM लेके, 5 को 4 से करेंगे, 4 को 5 से 20 बनाने के लिए, ठीक है, तो उपर जब हम multiplication की, 18.04 आया, 14.15 आया, जब आप denominator सेम होगे, तो उपर की numerator क्या हो रहे हैं, subtract हो रहे हैं, ठीक है students, तो subtract करने से जो हमें नंबर मिला, 389 upon 20, that is an improper fraction, अब हम इसको क्या करेंगे, convert करेंगे, mix में, और clock method से अपना answer लिखेंगे, 19 whole 9 by 20, this will be your final answer.